वाटसब गाईज आज हम देखने वाले है रात में मत देखना यह डरावना भूतिया वीडियो भूतिया बोला है दोस्तों कुछ और मत समझना बहुत पुराना जोक है यह पुराना पुराना भी इसके लिए नया वर्ड है किसकी वीडियो है गोर्ब कतारे एक्स्ट्रा चैनल से वीडियो है गोर्ब भाई की करते हैं ने पुरानी चीजें करने का बहुत शौक था और इसलिए उन्होंने 90-70 के दोरान बनी हुई एक पुरानी डॉल को खरीदा जो देखने में काफी नॉर्मल थी लेकिन उनको नहीं पता था कि यह नॉर्मल से देखने वाली डॉल बिलकुल भी नॉर्मल नहीं है क्योंकि अब ये डॉल उनका जीना हराम करने वाली थी और वही हुआ रात के समय इस डॉल ने अपने आप मूमेंट करना शुरू कर दिया जब इस डॉल के ओनर को थोड़ा सा शक होना शुरू हुआ तो उन्होंने अपने शक को पक्का करने के लिए डॉल की रिकॉर्डिं कैमरे की तरफ देख रही है डॉल सबसे पहले तो डॉल के पास जो ग्लू स्टिक रखी थी वो गिरी उसके बाद फिर डॉल ने मूमेंट करना शुरू किया लेकिन किसी ने नोटिस किया कि ये सारा मूमेंट कितने बज़े हो रहा था वहाँ पर जो घड़ी रखे थी ना उसमें रात के तीन बज़ रहे थे लेकिन अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद भी भूतों पर यकीन नहीं आ रहा है तो इस वीडियो को पूरा देखना इसे देखने के बाद भाई सहाब आप सोयम इस वीडियो पर कमेंट करते नजर आओगे के भूत पिशाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे तो ये है हमारे इस चैनल पर 2024 का पहला वीडियो रियल घोष्ट पार्ट 21 जल्दी से देखते हैं आगे आने वाले भूतिया वीडियो बिना कैसी इंट्रो या बिना कैसी देरी के शुरू करते हैं आज का फ़डू वीडियो जोष नाम के एक अमेरिकन बंदे को अपने घर में कुछ अजीब सा फील होने लगा उसे ऐसा लगने लगा कि उसके घर में कोई रहस्मई या फिर कोई भूतिया शक्ती रह रही है जो उस पर रात के समय नजर रखती है लेकिन जोष इन सारी चीजों से डरा नहीं बलकि उ और अगर हो तो तुमने शायद मेरे ये पुराने वीडियो नहीं देखे एनिवे मैं शॉर्ट में बता देता हूं कि ये एक ऐसा गेम होता है जिसका यूज करके आप आत्माओं से संपर्ग कर सकते हो जो की आपको बिलकुल भी नहीं करना चाहिए भाई ये रात को घर में मौजूद है वो इससे बात नहीं करना चाहता यहाँ पर जोश ने अपने कैमरे से चीजों को रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया और आप देख सकते हो कि उसके जो ड्रॉइंग हॉल है वहाँ पर टेबल पर एक गुड़ा टाइप कर रखा हुआ है और वो अपने आप मूव लिया और सामने आया कुछ ही यह Dark कुणा यहां पर जोश भाई रात को अपने घर के बेसमेंट में जा रहे हैं भबापर ए जबधैं दिन में देख ले ना वहाँ पर कुछ था वहा पर कुछ था एक मिनट ये देखो भाई यहाँ पर एक अजीब सा चेहरा है यार यहाँ पर घोस्ट है इस बेस्मेंट में तुम देख रहे हैं अगर गलती से जोश भाई नीचे चले जाते हैं न तो उनका पूरा जोश नकलिया था बहुत खतरनाक अज्याम हो सकता था लेकिन जोश की किस्मत अच्छी थी जो वो बच गया लेकिन उसी रात को जोश अपने घर में आराम से सो रहे थे तो ने अपने घर के भार खड़की पर किसी के होने की आवास सुनाई दी उन्होंने तुरंत अपना कैमरा स्टार्ट किया क्योंकि वो और तो कुछ स्टार्ट कर नहीं सकता था मैं होता तो अपनी गाली स्टार्ट करके भाग जाता लेकिन जोश ने रिकॉर्ड किया उस भूत को आप खुद देखिए कांस से एक चेहरा दिखाई दे रहा है और लिटरली बहुत डरावना है भाई ये मतलब फाइनली जोश ने उस आदमी या उस एंटिटी का चेहरा कैप्चर कर लिया जो उसके घर में उसको हॉंट कर रहा था लेकिन अब आगे क्या हाई साहाब यार इसको देखके गूजबम्स आ रहा है आगे कर वीडियो रिकॉर्ड करने की हिम्मत ही नहीं हो रही मुझे तो खुद डर लगना लग गया कैसे रह रहा था भाई ये इस घर में बाप रे इट सो स्केरी यार ये अगला वीडियो थोड़ा सा कम डरावना है इसमें भूत के दर्शन तो होंगे लेकिन डर नहीं लगेगा लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप वीडियो को छोड़ कर भाग जाओ तो ये वीडियो है चिली की राजधानी सेंड डियागो का जहाँ पर एक बस ड्राइवर ने अपनी बस में एक भूत देख लिया वो भी सुबह सुबह है जब ये लेडि ड्राइवर अपनी बस में चड़ी तो बस बिलकुल खाली थी उसके बाद उन्होंने सेक्यूर्टी परपस के लिए लाइव कैमरे इसकोछ egg किया कि सारे कैमरे जो बस में लगे वुए हैं वो प्रॉपरली काम कर रहे हैं या नहीं और उन्हें दिखा एक बंदा जो बस में सीट पर बैठा हुआ है जब उन्होंने बस में देखा पलटकर तो पूरी बस खाली थी लेकिन कैमरे में एक इनसान बस की सीट पर बैठा दिखाई दे रहा था वो भी लाइव कैमरे में ये नजारा देखने के बाद वो लेड़ी ड्राइवर बहुत अच्छ से समझ गए कि कैमरे में ये जो दिखाई दे रहा है ये किस तरह की सवारी है और उस driver ने इस पूरे incident को अपने mobile में record कर लिया, एक तरफ उन्होंने live camera की screen को दिखाया और वहीं दूसरी तरफ उन्होंने same camera से without any cut उस खाली bus को दिखाया आपको क्या लगता है, ये क्या था, ये कैसा effect था, ये कोई glitch था, या फिर वाकई में ये कोई paranormal activity थी लेकिन अगर आपको लग रहा है कि ऐसी activities देखकर आपको डर नहीं लगता तो जरा रुको, अब मैं आपको जो दिखाने वाला हो ना वो आपके wrong टे खड़े कर देगा, ये वीडियो है कमबोडिया का, जैसे RC Fund TV2 नाम के YouTube चैनल ने डाला था, ये लोग paranormal activity पर research करते हैं, ये इस जगे को haunted माना जाता है, तो जब ये YouTube चैनल वाले यहाँ पर वीडियो बनाने के लिए पहुँचे, तो सबसे पहले तो उन्होंने यहाँ पर भटकती हुई आत्माओं पर चड़ावा चड़ाया अगर बत्ती लगाई, ताकि उनकी आत्मा को शांती मिल सके, भूलो ये सभी रिच्वल परफॉर्म करी रहे दे, तभी अचानक उनको नदी के किनारे से कुछ आवाज आई और उन्होंने अपना कैमरा उस तरफ टर्न कर लिया, और यहाँ पर कुछ ऐसा नजारा देखने को मिला, पाई साब यहाँ पर नदी के किनारे कोई बैठा हुआ है, कोई चेहरा बिलकुल मचली जैसा है या फिर मतलब इसका पूरा चेहरा खराब हो चुका है, सड़ गया है, पैचान भी नहीं आ रहा कि यह इनसान है या क्या है, भाई साब बहुत डरावना है यार यह मतलब और उसके बाद वो जो भी था क्रीचर आत्मा या भूत वो पानी मे वापस चला गया, क्या डेंजरस सीन था यार इसको देखने के बाद चच्चों की हलत खराब हो जाए, यह जो भी है इसकी चमड़ी हद से ज्यादा पीली है, यह मतलब नॉर्मल इंसान जैसा लगी नहीं रहा है, अजीब ही लग रहा है को जैसे पानी में सड़ी हुई आजमी का चेहरा लेटरी तुम देखो, जूम करके यह इंसान भी लग रहा है और काफ यह तक तो मुझे एलियन जैसा देख रहा है, यह वीडियो अपलोड किया था डीज डार्क एडवेंचर नाम के यूट्यूब चैनल ने, और यहाँ पर इस चैनल के सब्सक्राइबर इसकी कार का डेश कैम कैमरा चालू था और उसमें कुछ यह रिकॉर्ड हुआ, यह बंदा रात के समय कहीं जा रहा है, सब को सही चल रहा है, और एक मोड पर इसको एक अकेले में लड़की दिखाई दी, इसने गाड़ी को स्लो करके पूछा कि आपको कुछ भाई साब वाओ, बाप रे, उस लड़की को ज़रा जूम करके और स्लो मोशन में देखे ना तो उसकी आखे नहीं देख रही है, आखों की जगए सिर्फ काले गड़े हैं, शी लुक सो इसकेरी, बाप रे, दूर दूर तक भाई कोई नहीं है, खतरनाक इंसिडेंट है यार यह तो, म जैसे कि मतलब क्या वो लड़की थी, क्या भूत थी, जो भी थी, उसके पीछे भागी, वो दोड़ लगा के और उस आदमी ने अपनी गाड़ी भागाई, खैर उसने एक तम सही काम किया, ऐसा ही करना चाहिए, एनिवे मैं तो यह बोलता हूँ कि इतनी रात को कभी किसी से पूछना भी नहीं चाहिए, तो मैं हेल्प चाहिए या नहीं चाहिए, यूगि अगर उस लड़की को हेल्प चाहिए होदी, तो वो इतनी रात को भटक थोड़ी रही होती, वो भी ऐसी सुनसान जगह पे, जार मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, इस वीडियो को थोड परनॉर्मल एक्टिविटी लगी, या फिर उस लड़की ने उस बंदे को ऐसी डरा दिया चीक के, चले एनिवे इस वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक सर्प्राइज है, एक स्पेशल सेक्शन रखा है मैंने जहां पर मैं आपको थोड़ी कुछ अलग टाइप की क्ल दिखाऊंगा, लेकन उससे पहले देखते हैं हम एकदम 100% pure paranormal activity और इस activity का नाम है ghost in KFC, तो यहां पर एक करमचारी KFC में अपना काम कर रही थी चिकन, जिंगर, बर्गर, बर्गर जो भी मिलता है, मुझे नहीं पता है मैं तो नौनवेच खाता नहीं हूँ, जो भी मिलता है KFC पर वो बना रही थी, सर्फ कर रही थी, तभी पीचे अचानक से एक चिम्टा रहा हुआ था, और वो अपने आप मूव करके platform पर से गिर जाता है, लेकिन ये वाली जो activity थी ना, ये जो भूत ने की थी, ये इतनी impactful नहीं थी, तो लोगों ने इस पर ध्यान ही नहीं दिय और इस बात का भूत ने आगे जाकर बड़ा खतरनाक बदला लिया, अगले दिन यहाँ पर सब को सही चल रहा है KFC में और ये लड़की खाना वाना पैक कर रही है, और तभी अचानक से, ओ, के, ऐसा लगा पूरी lights हवा में उड़ गई, पूरे glass ये और डिस्पोजल रखे थी, या फिर हवा की वेज़े से हुआ था, लेकिन उसी रात को भाई साब भूत को आ गया गुसा, उसे लगा गौरब कड़ा रहे एक्ष्टा तक हमारी बात पर यकीन ने कर तो उसने क्या किया, जरा ये दे गी है, ये बंदा अपने KFC की टेबिलों को साफ कर रहा है, सफ ले लिया करो नहीं तो भूत फर बाद में ऐसी हरकते करते हैं, एंड़ वास इसके बाद उस करमचारी ने KFC तो क्या किसी भी रेस्टोरेंट पर काम करना छोड़ दिया, सीरियसली, लेकिन तुम बोलो के गौरब भाई, ऐसी घटना है तो हमने बहुत देखी है, तो जरा आगे देखो, लेक्चर अभी बागी है, इसी KFC पर भी यह जो स्टोर मैनेजर थी, वो किसी क्राक से बात कर रही थी, उसको ओर्डर दे रही थी, कैमरे में हमें देखाई दे रहा है कि जो स्टोर मैनेजर है या फिर जो भी है यह, जिस भी पोस्ट पर है, जिस से बात कर आया, वो आदमी गायब हो गया, और गिर गया, जब उसे बाद में कैमरे की रिकॉर्डिंग दिखाए गई उस लड़की को, भाई उसकी पैंट गीली हो गई, क्योंकि उसको समझ में आ गया कि वो जिस से डील कर रही थी, वो एक भूत था, वो एक्चुली में आपको कैसा लगा, रियल घोष पार 21 आपको कैसा लगा, तो चलो जड़ा देखते हैं अब ग्लिच इन दा मैट्रिक्स का एक स्पेशल सेक्शन, ये फुटेज है जर्मन रॉक बैंड की जहां पर लीड सिंगर कॉंसर्ट में लाइव गा रहे थे, और उनकी सारी रिकॉर् जैसी लग रही है, लेकिन ये एक लाइव कॉंसर्ट है और इस घटना को बहुत से कैमरेज ने एक साथ रिकॉर्ड किया है, बहुत सरे लोगों ने अपने मुबाइल पे इस घटना को रिकॉर्ड किया है, अब ये चमतकार कैसे हुआ, बोई नहीं जानता किया वाकई में ये जो सिंगर है, ये इंसान नहीं बलकि एक सर्पेंट यूमन है, जो इंसानों का भेस बदल कर हमारे बीच में रह रहा है, ठीक ऐसे ये घटना हुई थी, जहां पर एक महिला अपने फार्म हाउस में अपनी मुर्गियों के साथ खेल रही थी, तब ही अचानक से सारी मु वरत को समझी नहीं आ रहा है, सारी मुर्गियां रुकी हुई है, कोई मुमेंट नहीं, उस वरत में बहुत आवाज लगाई, आप खुद देखो यहां पर, वो औरत कितनी आवाज लगा रही है, लेकर मुर्गियां नहीं हिल रही, बहुत से लोग दावा करते हैं कि ये व मुमेंट बिलको रोक देती हैं, ताकि शिकारी को वो दिखाई ही ना दे, और शायद यहां पर भी ऐसा ही कुछ हुआ है, मुर्गियों को घूमते फिरते मस्ती करते, आसमान में कोई शिकारी दिख गया होगा, जिसकी वया से उन्होंने खुद को पॉस कर लिया, चलो इस वीडियों का तो एक्स्प्लेनेशन मौझूद था, लेकिन अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक ऐसा वीडियो जिसको आपको एक्स्प्लेन करना है, यहां पर एक खिलाडी जिसकी टी-शिर्ट का नंबर था 18, वो भागते भागते अचानक 18 से 21 नंबर की टी- आखों का धोका था, या फर हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, उसमें वाकई में कुछ बहुत बड़ी गड़बड है, तो वीडियो को खतम करने से पहले ज़रा एक आखरी वीडियो और देख जाओ, यहां पर एक जाड़ी नॉर्मल दिखाई दे रही है, लेकिन जब उसक पीछे के पार से देखते हैं, मतलब कांच के इस साइट से देखते हैं, तो ऐसा दिखाई देता है कि उसमें आग लगी हुई है, यह कैसे हो रहा है, इसके पीछे क्या लॉजिक है, आई डोट नो, बट एक चीज मुझे जरूरी पता है कि भाई आगर आपको शक है कि आप साल के पहले वीडियो में मज़ा तो जरूर आया हुआ गर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक जरूर वीडियो थोड़ी थोड़ी आपको सोचने पर मजबूर कर दे तो थोड़ा और इंटरस बढ़ जाता है जैसे एक वो में वो KFC वाली क्लिप थी ती जो केसे वह वो कुर लेकिन एक वो खुड़ी ती मेरे को मुर्गियों का वह ने सही एक्स्प्लिण किया कि वह उसकता है लेकिन वह तो नंबर का था मुझता है वह तो कैमेर का लिच हो सकता है लेकिन वह जो लड़ सरपेंट वह हैरी पोटर कुछ जवाए था इच्छाधारे नाग वह पूंए जो उसकी आखी होई थी वह वी काफी इंट्रस्टिंग थी वैसे क्लिप लेकिन मैं उससे उस क्लिप के बारें दुबार करना चाहूंगा जो लड़की अंधेर रात में दिया ते रहात में बिना दिया कि जो रोड़ पर चलके आई थी और उससे लिए मुझे ऐसे वीडिय को पसंद आई होगी थे और विडियो के लिए उप Keeping और हम कोशीश करेंगे वीडियो सब्सब्स